नए वर्ष का आगाज हो, स्वर्णिम सवेरा लिये साथ हो, सर में पिता का शीष, मा का दुलार हो, भले चनोतियों का साज हो, पर हर हिर्दे में जीतनी का राग हो, सबके अधरों में मुझकान और संस्कृति का मान हो, नए नया वर्ष हर सब के लिए सफलता का नया आया हूँ, नमस्कार में लईता पांडी दिली से आप सभी को सीएफम परिवार की तरफ से नववर्ष की हार्दिक सुबकामना है, आप सभी स्वस्त रहें, निरोग रहें, आपके जीवन में खुशाली पनी रहें, हमारी सब क की यही मंगल कामना है, धन्नीवाई, नमस्कार दोस्तों, मैं कुमार नवीन गौरव, सबसे पहले आप सभी को नववर्ष 2021 की अनंत सुबकामनाय वैक्त करता हूँ, इस वर्ष उम्मीद करता हूँ, कि यह वर्ष आप सभी के जीवन में धेर सारी खुशियां लेकर आए, और सबसे पहले तो मैं कोल्ड फिर मीरर के संपादक महोदय का बहुत आभार वैक्त करता हूँ, कि उन्होंने नए कलमकारों के लिए जो एक नया मंच परदान किया है, बहुत सारी रचनाय हम लोग उनको भेजते हैं, और वे अपने निउस पेपर में नहिसूलक संपादि करते हैं, और बहुत ही नए कलमकारों को एक नया अपसर परदान करते हैं, इसके लिए बहुत बहुत बधाय के योग्य हैं, और अब ज़्यदा समय नहीं लेते हुए, मैं अपनी कावे पाठ पे आ जाता हूँ, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये कहना चाहता हूँ, कि प अलायन कर गए, शहरों को छोड़ कर चले गए, तो उमीर करते हैं कि यह नववर्स 2021 हम सभी के जीवन में नई खुशियां लेके आए, इस संकट महामारी को दूर भगाए, इस पर मैं अपनी कुछ चंद रचनाय आप लोगों के समक्ष प्रस्दूत करता हूँ, आप लोग नया साल सुभ मंगल 21 स्वागत 21 का करें, बरी मुस्किल से बीता है 20 स्वागत 21 का करें, नया साल सुभ मंगल 21 स्वागत 21 का करें, और कैसे नया साल सुभ मंगल हो और पिछला साल बरी मुस्किल से बीता है चार पंक्ती रखता हूँ सुभ मंगल 21 स्वागत 21 का करें और अभी भी सब कुछ सामाने नहीं हो पाया है इसकुल और कॉलेज पर ताले जरे हैं लाला को ग्राहक के लाले परे हैं इसकुल और कॉलेज पर ताले जरे हैं मुहुँ दिखाई के भरने फीस स्वागत 21 का करें नया साल सुभ मंगल 21 स्वागत 21 का करें दिली में तो मुझ दिखाई 2000 रुपिय है नया साल सुभ मंगल 21 स्वागत 21 का करें प्रभू रखना बनाए सीस स्वागत 21 का करें बड़ी मुसिकिल से बीता है बीस स्वागत 21 का करें आप सभी को नव बर्स बहुत बहुत मंगल मैं हो यही इसी कामना के साथ मैं अपनी कावेपाठ को विराम देता हूँ जै हिंद जै बागत नमस्कार मैं गीतापति CFM News के माध्यम से वा CFM लिखी का संग के माध्यम से आदर्निया श्री जहांकिर आलम जी वा मेरी समस्त प्रिया कलमकार वा कवित्रियों को वा भारत के प्रतेक नागरीकों को नव वर्ष की हार्दिक शुक कामना देती हूँ वा उनके लिए उनके अच्छे स्वस्त के लिए सुख वा सम्रधी के लिए कामना करती हूँ और आशा करती हूँ कुछ इस तरह से नव वर्ष की सुर्वात हो बस चारों और खुश्यों की ही बरसात हो मैं अपने भारत के प्रतेक व्यक्ति से नागरीकों से अपेल करती हूँ कि हमें स्वच भारत अभ्यान में अपना भरपूर योगदान देना चाहिए क्योंकि सिर्फ ये सरकार की ही जिम्मेदारी नहीं है कि कोई भी अभ्यान चलाएं और तब हम कोई कार्य करें या हमें कोई जुल्माना देने पड़े तब हम कोई अपनी जिम्मेदारी निभाए यह हमारा कर्तव्य है देश हमारा है तो कर्तव्य वज्मेदारी भी हमारी है तो मैं सबसे अपील करती हूँ देशवासियों के परतिक नागरियों को से अपील करती हूँ कि स्वस्त रहें मस्त रहें और भारत को स्वच बनाने में सहयोग दें धन्यवाद गीता पती सी एफिम न्यूस की दरब से जी बैया कि शुबला नवाज को जबसा यहां पोका नवासी हूँ मैं कोल्ड फिल्ड मिरर से कुछ समय पहले ही जुड़ा हूँ और मुझे कुल्ड फिल्ड मिरर नामक समाचार पत्र से जुड़ के बहुत अच्छा लगा यहां के समाचार पत्र के जो शंबादक महुदे हैं उनका प्रेम और इस ने मुझ भी हुआ और मैंने अपनी रचनाओं को जब भी मैं समपादक महुदे तक पहुचाता रहा उनके हमारी पत्र करता को समय पर प्रकासिक किया और जिसके लिए मैं समपादक महुदे का आवारी हूँ और मैं तुचा दो लाइन कविता के रुप में प्रस्तुत करना चाहता हूँ और कोल्ड फिल्ड मिरर के लिए तो कविताओं को आप कोर्स सुनें मैं चलता फिरता राही हूँ मैं चलता फिरता राही हूँ मंजिल ही मेरी मिसानी है मैं एक लेखत दूँ मैं एक रचना कार भूँ ग्लमकार और मंजिल का मतलब है अगर हमारा जो लेख है तो समाचार पत्र अशेत हो रहा है तो वही हमारी मंजिल की निसानी हूँ मैं चलता फिरता राही हूँ मंजल ही मेरी निसानी है तेरा प्यार ही मेरा दरबन है तेरा प्यार ही मेरा दरबन है तेरा लूप ही मेरी जवानी है में चनता फिरिता राही हूँ आभार रख्ट करता हूँ मैं संबादक महदे और कोल्ट निररका और मैं समाचारपत के जो शंबादक महदे हैं इनका बोटी सावार कावना करता हूँ इसहर से की आने वाला वर्स दो हजार 221 मतलब यू की चली रहा है आने वाला क्या चली ही रहा है और 2020 तो अच्छा नहीं गया लेकिन 2021 कि हम सब का अमारी पुरी ठीम का बहुत अच्छा जाए इसमें हम लोग हुचाईयों के सीखर को चुई ऐसी इशर से तामता है जाहिद जैना मैं नम्रता तिवारी लकन उत्तपरी से आप सभी को नौ वर्ष के आदुख शुप कमना प्रदान करती हूं और जसा कि आप सब जानते हैं कि पिछले वर्ष में हमने बहुत दुख जी ले हैं मतलब संपूर्ण विश्र ने और आशा है कि यह नौ वर्ष हम सब के लिए खुशियों बढ़ा होगा एक छोटी सी कविता इस अंदर में प्रसूर करना चाहते हूं आशा है उम्मीद तुमी से यह आशा नौ वर्ष दोजाएक्किसे हैं आशा है उम्मीद तुमी से हर लोगे यह दुख खुशी से खूब सताया गत वर्ष ने अब तो है उम्मीद तुमी से जू नौ गत वर्ष आया है जू गत वर्ष आया था कुरोना साथ ले आया था डरते डरते संपून जगने यह वर्ष बिताया था रुपया पैसा सोरत सभी ने से जुकाया था एक प्रभु की उम्मीद से जीवन ही बच पाया था प्रातना यही आप से प्रभु अब या दुख हरो नोतन वर्ष के प्राणब से जीवन में सतरंग भरो जीवन में सतरंग भरो जन्यवाद नमस्काप मैं रजिनिस्क्वार मिस्र प्रामखोडा साजानपूर आप सभी को नबवर्ष दो हजार इकिस की ठेरों शुपकामना है सी एफेम मंच पटल को हार्दिक अभिनंदन पस्तुत है मेरा छोटा सा काप्यपाट कुछ दोहों और एक गजल के माध्यम से नबवर्ष लेकर आये खुशियों का संसार खिल जीवन मधुमास सा महके हर घर द्वार करें सुईकार बधाई आया है नबवर्ष नबुमंग उमीद का लेकर नबुत कर्स सुबिचार सु स्वास्थ है उम्र धन बैभव सम्मान नेहाशिस बड़ों का खुब मिले भगवान हो शुचिता का आगमन खुशियां बरसें द्वार दीपक ग्यान प्रकास से सब घर हो जियार बांटे है मो का मिला खुशियां नूतन बर्स दे कर शुब कामनाएं भरिये सब में हर्स तेरा मेरा भूल सब करिये नबूत्थान गड़ुदारता का रूप करो अमर पहचान आओ मिलकर सब करें सर से फरियाद हर घर से इस बर्स में जाए कटु संबाद मरियादारे खा कभी मत लांगो तुम यार इस अनुसासन में छिपा जीवन का म्रदुसार ग्यान सवेरा के बिना समय चक्र है जाल ग्यान प्रकास होते ही हटते सब जंजाल सुनने को हातुर सदाश रोता कभी तागान गागर में सागर लिये हाजिर होता ग्यान कोविड नाइंटीन था टीचर आप दा साल जगत को पाठ पढ़ाया बन कर कठिन सवाल बर्स 2020 हमें टीचर बन कर बहुत सी खटी मीठी बाते और अनुभब दे गया है उसी से रिलेटेड एक छोटी सी गजल ए जिन्दिगी तू क्यों इतना सताती है कभी हसाती तो कभी बहुत रुलाती है कभी तो तू लगती है माशू का प्यारी सी कभी हेड मास्टर नीबन गनित पढ़ाती है कभी तो तू लगती अनसुल जी कठिन पहली सी कभी गीत गुल जार के तू गुन गुनाती है कभी दिवाली बन कहे कहे लगवाती तू खूम कभी टीस कोविड नाइंटीन की दे जाती है ए जिन्दिगी तू क्यों इतना सताती है कभी हसाती तो कभी बहुत रुलाती है कभी तो तू लगती हो ली रंग बसंत वहारों सी पर कभी तो तू पत जर्बन बुहार लगाती है ये कैसी विद्याएं सीखी तूने ए यार जिन्दिगी जिनसे तू हर दम मुझे उंगली पे नचाती है तू ये दिजाने की सोचे तो दिलिये घबराता पर तू तो मुझे गमजदा देखकर मुस्कराती है ए जिन्दिगी तू क्यों इतना सताती है कभी हसाती तो कभी वह तुरुलाती है अपनी बेबसी पर जब भी मैं आशू बहाता तो मीत पुराना बन मुझे धाड़स बनाती है ए जिन्दिगी तू क्यों इतना सताती है कभी हसाती तो कभी वह तुरुलाती है माना दीपक का जीवन ही जलने के लिए होताओ पर क्यों तू दीपक के नीचे अंधेरा छिपाती है ए जिन्दिगी तू क्यों इतना सताती है कभी हसाती तो कभी वह तुरुलाती है धन्यवाद नमस्कार मैं सरिकात्रपाटी लखनु उत्तरप्रदेश से आप लोग के समझ एक कभीता प्रस्तुत करती हूँ जिसका सेशक है नई उमंग जाने वाला है दो हजार बीस लाया था जो साथ महामारी ले कर जाएगा क्या दो हजार बीस लाया था जो साथम हमारी लेकर जाएगा क्या 2020 समय एक सान रहने वाला सबको लेकर संग्चलने वाला कस्ट अपार पहुचाया वीता वर्ष आसा है साय दम्मिटने वाला कस्ट अपार पहुचाया वीता वर्ष आसा है साय दम्मिटने वाला लेकर आए नई किरन वर्ष स्वयकार करे सवहिर्दे सहर्ष उम्मीद है तुस्से 2021 भर्द जोली खुश्यों से या वर्ष उम्मीद है तुस्से 2021 भर्द जोली खुश्यों से या वर्ष